मोबाइल अथवा कोई भी इलेट्रोनिक उपकरण ले जाना सभी परिक्षारतियों के लिए पूरी तरह से वर्जित किया गया है और जो भी परिक्षारती यदि इस प्रकार के कोई भी उपकरण ले जाते हुए पाई जाते हैं तो उनका नसर्फ वपकरण जब्द कर लिया जाएगा बलकि उनको परिक्षा से निश्काशित करते हुए उनको परिक्षा से वन्चित भी किया जाएगा और उनके वरुत में प्रात्मी की भी दर्श करा ही जाएगी परिक्षार्थियूं के लिए या ध्हां देना अत्यन तफार शक्षा है कि परिक्षा केंद्रों पर प्रवेश क्योंनुमति परिक्षा प्रारम्भ होने के 10 मिनिट पूर्व तक ही मिलेगी अधात जो परिक्षा फर्स सिटिंग में स्राढ़े नौ बजे प्रादब होगी उस परिक्षा के इंदर पर परिक्षारती को नौ बज कर बीस मिनट तक हर हाल में पहुंचना आनिवारी होगा और जो परिक्षा द्वितिय पाले की एक बज कर 45 मिनट से शुरू होगी उन परिक्षा के इंदरों पर परिक्षारती को एक बज कर 35 मिनट तक पहुंचना आनिवारी होगा इसके बाद इस समय सीमा के बाद जो भी परिक्षार थी यह दी परिक्षार के इन पर पहुंचेंगे तो उन्हें परिक्षा में बैटने किनमोटी नहीं दी जाएगी यह ध्यान देना इसलिए आवशक है क्योंकि ऐसा देखा गया है कि कुछ विद्यार्थी जो इसका अनुपालन नहीं करते हैं जो इस समय सीमा के बाद पहुंचते हैं उनकी परिक्षार छूट जाती है और फिर उनका पूरा वर्ष या तो व्यर्थ हो जाता है या उनको वैकलपिक माध्यमों से अन्य परिक्षा में परिक्षा या अन्य जो भी वैकलपिक उनके लिए माध्यम उप्लब्ध हो उसमें बैठने की बादेता होती है इसलिए अतेन्त आवर्षक है कि सभी परिशारतियों से मैं अपील भी करना चाहूंगा कि आप निर्धाय समय से काफी पूर्व परिशा के लिए पर पहुंचें और यहां जो समय सिमा 10 मिनिट की दी गई है या अधिक्तम सिमा है इससे भी आप काफी पहले पहुंचें ताकि आपको परिशा के लिए पर प्रवेश में किसी भी प्रकार की दिक्कत नहों और ट्रैफिक जाम या इत्यादी अंक किसी भी प्रकार की दिस जिले में कोई समस्या होती है उसके कारणा आपको परिशा में किसी प्रकार की कटनाई नहीं हो इस परिशा के लिए पर पूरी तरह कड़ाई के साथ परियाब संग्या में दंडादिकारी पुलिस प्रादिकारी और पुलिस बड़ों की प्रत्निक्ति इन सभी परिशा के लिए पर की गई है इसके साथ ही सभी जिलों में जोनल दंद अधिकारी, सूपर जोनल दंद अधिकारी और फ्लाइंग स्क्वाड्स की प्रत्यूंति की गई है परिक्षार्टियों का दो बार फिस्किंग करने के अंदेश दिया गया है एक बार गी हिट पर और दूसरी वाज़ा परिक्षार्टि बैट जाएंगे परिक्षा के अंदरों पर उस समय पुन परिक्षार्टियों की दुबारे जाश कराई जाएगी और 25 परिक्षार्टियों पर एक विक्षक की विवस्था की गई है और ये विक्षक उन परिक्षार्टियों के सफल और कदचार रहीत परिक्षार्ट संचालन के लिए पूरी तरह से जिम्मवार होंगे और इस आशाय का उन्हें घोशना पत्र भी दिया जाना है सभी परिशाखेंद्रों पर संबंदित जिलों के संबंदित पाधिकारियों द्वारा 12144 लागू कर दी गई है और इसके साथ साथ परिशाखेंद्रों पर CCTV की विवस्था की गई है और प्रतेक 500 परिशारतियों पर वीडियो कैमरा की विवस्था की गई है और इसके अलावा परिशा के दिरों के बाहरी भागों में भी वीडियोग्राफर की में विवस्था की गई है